Hello everyone, once again welcome back to Wolf Trade channel. तो जैसे कि हमने आपको कुछ अपडेट्स दी थी कल के दिन की, कुछ ऐसे क्रिटिकल डेज आने वाले हैं जिसके बेसिस पर बहुत सारी हमें चेंजेस मिलने वाली क्रिप्टो मार्केट में, जैसे कि अप्रैल 12 को यूएस इन्फ्लेशन रेट के बारे में इंफॉर्मेशन आएगी, एफओएमसी की आएगी, इथेरियम शंघाई कैपेला अपग्रेड आने वाला है, एक्चुअल में ये शपेला के नाम से है, और इसी के साथ फिर 28 अप्रैल तक कई सारे ऐसे इवेंट्स आने वाले हैं जिसकी वजह से बीटीसी में बहुत बड़ी फ्लक्चुएशन भी हमें देखने को मिल सकती है। लेकिन बीटीसी का प्राइस अभी एक्सपेक्टेड है कि ये तीस हज़ार डॉलर क्रॉस करने वाला है। तो इसका मैं पूरा एनालिसिस आपके लिए लेकर आया हूँ इसी वीडियो में, तो वीडियो पूरा देखते रहना। इसी के साथ हम डिस्कस करने वाले हैं अभी जो हॉबी ग्लोबल एक्सचेंज है उसमें माना जा रहा है, जस्टिन सन का कहना है कि इसमें हमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट्स देखने को मिल सकते हैं, जिसकी वजह से एच टी कॉइन में भी अच्छा प्रॉफिट हमें देखने को मिल सकता है। तो ये सब हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो पूरा देखते रहना। चैनल पर पहली बार आए तो Wolf Trade को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस भी सबसे पहले पहुंचे। और मैं बाकी अपडेट्स हमारे Telegram के ऊपर देता रहता हूँ, Wolf Trade ऑफिशियल आप सर्च कर सकते हैं या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि ये वीडियो है स्पॉन्सर्ड बाय Push Protocol, जो हमारे इंडिया का web three बेस्ड प्रोजेक्ट है, जो इनेबल करता है क्रॉस चेन नोटिफिकेशंस। यानी कि अगर आपका चेन कोई और है और आगे जहां आपने नोटिफिकेशन भेजना है या फिर जहां नोटिफिकेशन जाएगा, चाहे वो चेन कोई और है, तो यहाँ पे क्रॉस चेन के ऊपर नोटिफिकेशन होंगे, messaging भी पॉसिबल है, इवन ट्रांसफर्स भी पॉसिबल हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें dapps की, wallets की, तो एक्चुअल में उनके ऊपर हमें notifications नहीं आते जब हम डेक्स के ऊपर इनको एक्सेस करते हैं। तो डेक्स के ऊपर notifications लाने के लिए या फिर dapps के notifications देखने के लिए Push Protocol ही एक ऐसा सोल्यूशन बनकर आया है। तो पहले ये प्रोजेक्ट ईपीएनएस के नाम से था, इंडिया में बहुत ज़्यादा फेमस था web three बेस्ड प्रोजेक्ट। अभी ये ईपीएनएस Push Protocol के नाम से है। इसी के साथ बड़ी अपडेट यही है कि पुश चैट जो है वो अभी सबके लिए अवेलेबल है, तो आप पुश चैट को एक्सेस कर सकते हैं। Twitter हैंडल के ऊपर जरूर जाएं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं बीटीसी के एनालिसिस के ऊपर। तो हमने बीटीसी का प्राइस देखा है कि उनतीस हज़ार डेढ़ सौ डॉलर से ऊपर गया था और अभी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसका प्राइस तीस हज़ार डॉलर को भी क्रॉस कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे ऐसे कई सारे इंडिकेटर्स हैं जो रिवील कर रहे हैं कि बीटीसी का प्राइस तीस हज़ार डॉलर क्रॉस करेगा। अब यहाँ सबसे पहले आप देखो ये bitcoin मैक्रो इंडेक्स है, इसमें जो लोअर ब्लू बैंड आपको दिख रहा है तो इसको bitcoin macro index already cross कर चुका है, इसके ऊपर है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि री एक्युमुलेशन फेज शुरू हो चुका है bitcoin साइकिल का, यानी कि यहाँ पे एक्युमुलेशन बहुत ज़्यादा होने वाली है। जब एक्युमुलेशन ज़्यादा होती है, होल्डिंग्स ज़्यादा बनती है, तो बीटीसी का प्राइस डेफिनेटली ऊपर जाता है। तो ये जनरली क्या होता है कि साइडवेज में रहता है और बुलिश रहता है, यानी कि ऐसा नहीं है कि ये एकदम से ऊपर जाएगा या फिर नीचे गिर जाएगा, नीचे तो बिल्कुल भी नहीं जाता। इसका मतलब ये होता है कि साइडवेज और बुलिश। इसी के साथ अगर हम बात करें कॉस्ट बेसिस एनालिसिस की, तो यहाँ पे अगर आप देखें यहाँ एसटीएच और एलटीएच का प्रीमियम, तो ये दोनों ज़ीरो वैल्यू से ऊपर जा चुके हैं। अब इसका मतलब ये कि again short term and long term holders जो हैं वो बुलिशनेस दिखा रहे हैं, वो होल्ड करना चाहते हैं और इस प्राइस को फोर्टी थाउजेंड डॉलर तक ले जा सकते हैं। अब अगला इंडिकेटर है bitcoin cost basis density map. इससे ये पता चलता है कि बीटीसी का प्राइस अट्ठाईस हज़ार लेवल के ऊपर रहने वाला है, यानी कि यहाँ से एक्युमुलेशन शुरू हो रही है। अगर इसी प्राइस पॉइंट पे एक्युमुलेशन शुरू हो रही है तो प्राइस डेफिनेटली एक्युमुलेट करने वाले एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि प्राइस ऊपर जाएगा और वो ऊपर जाके ही सेल करेंगे। करंटली वो लगभग तीस हज़ार डॉलर तक सिर्फ एक्युमुलेट ही करने वाले हैं। और इन सभी इंडिकेटर्स को देखकर अगर हम bitcoin price की स्टेबिलिटी देखते हैं तो इससे ये पता चलता है कि bitcoin का प्राइस ब्रेकआउट करेगा तीस हज़ार डॉलर को। लेकिन हमने सीपीआई के डाटा की भी अभी वेट करनी है, यूएस का जो सीपीआई डाटा आएगा इसी हफ्ते, तो उसके क्या है कि इन्फ्लेशन अगर तो कूल डाउन होती है उससे मार्केट बुलिश और भी ज़्यादा हो जाएगी, लेकिन अगर गलत आता है सीपीआई इंडेक्स यानी कि अनएक्सपेक्टेड आता है तो वो थोड़ा सा एक झटका दे सकता है पूरी मार्केट को। तो यहाँ पे इस ग्राफ पे देख सकते हैं 2015 में लगभग इक्यासठ सौ दस परसेंट का इंक्रीज देखने को मिला था bitcoin में। 2019 में डेढ़ सौ परसेंट से भी ज़्यादा प्रॉफिट्स मिले थे और 2020 में 580% के आसपास प्रॉफिट्स मिले थे। और अभी दोबारा से एक्सपेक्टेशन यही है कि यहाँ पे हमें एक बहुत बड़ी रैली देखने को मिल सकती है। लेकिन बीटीसी को लेकर अगर आपको कोई भी और डाउट है नीचे कमेंट कर दो, या फिर हमारे Telegram के ऊपर आ जाओ, वॉरफेयर डिस्कस के नाम से हमारा ग्रुप है, जहां आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं किसी भी कॉइन के बारे में, किसी प्रोजेक्ट के बारे में, क्रिप्टो मार्केट को लेकर कोई भी सवाल पूछेंगे तो आपको जवाब मैं खुद पर्सनली आपको देने वाला हूँ। और जो अपडेट्स हैं वो वॉरफेयर ऑफिशियल हमारा Telegram Channel है, तो ये दोनों लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब हम बात करेंगे Houbi ग्लोबल के बारे में। तो Houbi ग्लोबल ने लगभग 30 मिलियन डॉलर का प्रॉफिट बनाया है फर्स्ट क्वार्टर के अंदर। तो जो ट्रॉन क्रिएटर जस्टिन सन है, अभी वो Houbi ग्लोबल के एडवाइजर भी हैं, तो उन्होंने ट्वीट किया कि डेढ़ सौ मिलियन डॉलर का रेवेन्यू जनरेट किया गया फर्स्ट क्वार्टर के अंदर। और इसी के साथ अगर हम कंपैरिजन करें इसका एक्सपेंडिचर के साथ, तो एक्सपेंडिचर लगभग 120 मिलियन डॉलर का हुआ है। तो ये साफ-साफ ये इंडिकेट करता है कि 30 मिलियन डॉलर का प्रॉफिट ऑलरेडी Houbi Exchange कमा चुका है। अब यहाँ से एक बहुत बड़ा इंडिकेशन मिल रहा है कि एक सौ सतासी मिलियन डॉलर तक का प्रॉफिट, सॉरी रेवेन्यू अभी Houbi Exchange एक्सपेक्ट कर रही है नेक्स्ट सेकंड क्वार्टर में, जिसमें से एक्सपेंसेस सिर्फ छिहत्तर मिलियन डॉलर होने वाले हैं, यानी कि आधे से भी ज़्यादा प्रॉफिट रहने वाला है, लगभग साठ सत्तर परसेंट का प्रॉफिट रहने वाला है, जो बनता है एक सौ ग्यारह मिलियन डॉलर क्वार्टर टू में। अब इसको अगर हम कंपेयर करते हैं फर्स्ट क्वार्टर के साथ तो ये लगभग चार गुना प्रॉफिट है। अगर इतना बड़ा प्रॉफिट Houbi Exchange कमाता है तो इससे कहाँ से हमें प्रॉफिट मिलने वाला है? तो प्रॉफिट हमें जो मिलेगा वो एच टी कॉइन से मिलेगा। तो एच टी के नाम से कॉइन है Houbi का। तो वैसे जो बड़े एक्सचेंज होते हैं उनके जो एक्सचेंज कॉइन्स होते हैं वो सारे अच्छे ही होते हैं, लेकिन यहाँ मैं एच टी की अगर बात करूँ तो इसकी वैल्यू थोड़ी कम चलती है, जिसकी वजह से हम इसको बाय भी कर सकते हैं और होल्ड भी कर सकते हैं एंड इसमें बहुत बड़ा मूव आने वाले समय में देख सकते हैं। तो वैसे भी हमने बेयर मार्केट में मैंने आपको जो कुछ कॉइन सजेस्ट किए थे एक्सचेंज बेस्ड कॉइन, उनमें से भी एक भी एच टी कॉइन था। लेकिन आपका कौन सा फेवरेट एक्सचेंज बेस्ड कॉइन है एक बार नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है please like and share this video. और भी आप तक मैं ऐसे ही वीडियोस साथ के साथ पहुंचाता रहूँगा। कोई भी अपडेट्स आती है Telegram के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, इवन हमारे BINANCE FEED के ऊपर आपको मिलते रहेंगे। सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचते रहें। Stay tuned, stay safe, stay healthy. Thank you so much.